दोस्तों, ये है itel का नया smartphone जिसका नाम है a23 Pro और ये most affordable 4G smartphone है। इसका जो प्राइसिंग है ये 4000 रुपीज़ के अंडर में है, तकरीबन 3899 रुपीज़, लेकिन ये टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ में आता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ, देखते रहिए। तो ये है itel का नया smartphone जिसका नाम है a23 Pro और ये Jio एक्सक्लूसिव है। मतलब कि अगर आपको इस smartphone का उपयोग करना है तो आपके पास Jio कनेक्शन होना चाहिए। वैसे इसका प्राइसिंग काफ़ी अच्छा है, स्मार्ट इंडिया ऑफर 3899 रुपीज़। ये मेड इन इंडिया है और 100 डेज़ रिप्लेसमेंट वारंटी के साथ में आता है। की specs यहाँ पर दिया हुआ है जो कि इतना कुछ इम्प्रेसिव नहीं है, लेकिन प्राइसिंग अगर आप देखें तो उसके हिसाब से अच्छा है, नॉट बैड। एंड्रॉयड 10 रन कर रहा है, गो एडिशन, फेस अनलॉक का ऑप्शन दिया हुआ है, 2400 एम एच की बैटरी है, 5 इंच का FWVGA display है, ये डुअल VoLTE सपोर्ट करता है, 4G, 1 G B RAM, eight G B ROM और सिंगल रियर कैमरा और सिंगल फ्रंट कैमरा के साथ में आता है। यहाँ पे देखिए क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, उसके लिए आप Jio डॉट कॉम पर उसे चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो हैंडसेट है इसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये लीजिए, मैंने इसे खोल दिया है। बॉक्स के अंदर आपको एक तो ये हैंडसेट मिलने वाला है, ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। इसके ऊपर ये फिल्म लगा हुआ है जिसमें जो की स्पेसिफिकेशंस है उसके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी और पीछे से ये इस प्रकार का दिखता है। वैसे प्राइसिंग के हिसाब से जो लुक एंड फिनिशिंग है काफ़ी बढ़िया लग रही है। फिलहाल देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। तो ये देखिए, बॉक्स में एक रिमूवेबल बैटरी दिया हुआ है। वैसे आमतौर पे आजकल जितने भी नए स्मार्टफोन्स लॉन्च हो रहे हैं वो बिल्ट इन बैटरी के साथ में आते हैं। और ये है 5 वोल्ट्स 1 एम्प का नॉर्मल चार्जर। ये है data cable, USB to micro USB data cable, warranty card और यूज़र मैनुअल दोनों ही बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो ये जो smartphone है इसका जो बैक कवर है इसे आप निकाल सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से ये निकल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो सिम स्लॉट दिया हुआ है, नैनो सिम स्लॉट और ये है माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट। तो ये लीजिए, जो बैटरी है इसे मैंने यहाँ पर डाल दिया है और इसे मैं क्लोज़ कर देता हूँ। फिल्म को मैं निकाल देता हूँ और जो हैंडसेट है इसे ऑन करता हूँ। ये बटन प्रेस करके होल्ड करना है। ये लीजिए, अब मैं ये जो smartphone है इसका सेटअप कर लेता हूँ। तो ये देखिए, जो सेटअप है मैंने कर दिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो सिम स्लॉट 1 है उसमें आपको Jio का सिम कार्ड डालना है, उसके बाद में जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है उसको फॉलो करना है। तो मैंने वो सेटअप कर दिया है। जो इंटरफेस है इस प्रकार का है। ये 5 इंचेस का डिस्प्ले है, FWVGA resolution के साथ में आता है। आज की तारीख में कोई भी ये रेजोल्यूशन नहीं दे रहा है। और स्क्रीन क्वालिटी की अगर बात करें तो ओके टाइप की है, इतना कुछ खास नहीं है। खास करके मतलब कि मार्केट में इससे भी बेहतर smartphone आपको मिल जाएंगे, लेकिन इसका प्राइसिंग 4000 रुपये के अंदर है, तो उसके हिसाब से जो क्वालिटी है ओके टाइप की है। तो पीछे से ये हैंडसेट इस प्रकार का दिखता है, ग्रेडियंट फिनिशिंग के साथ में आता है, छोटा साइज़ है, कॉम्पैक्ट है, लाइट वेट है। वैसे इसकी जो बॉडी है ये पॉलीकार्बोनेट मटेरियल से बनी हुई है। राइट हैंड साइड पर पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स दिया हुआ है और ऊपर की तरफ ही माइक्रो यूएसबी पोर्ट है और ऑडियो जैक भी दिया हुआ है। तो दोस्तों ये जो smartphone है इसका जो स्पेसिफिकेशंस है इसे देखते ही आप समझ गए होंगे कि ये जो smartphone है खास करके उन लोगों के लिए बनाया हुआ है जिनका जो यूसेज है एकदम मिनिमल टाइप का है। ये गेमिंग यूज़ के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। और जहाँ तक बैटरी परफॉर्मेंस का सवाल है, आज की तारीख में जब लोग ज़्यादा कंटेंट देखते हैं तो ये जो smartphone है इसमें 2400 एम एच की बैटरी दिया हुआ है और साथ में नॉर्मल चार्जर दिया हुआ है। तो ये जो 2400 एम एच की बैटरी है ये हार्डली एक दिन तक लास्ट करेगा। इनफैक्ट मुझे लगता है कि मे बी 13 टू 14 आवर्स में जो बैटरी है वो ड्रेन हो जाएगा अगर आप कंटिन्यूसली वीडियो देख रहे हैं तो। और जहाँ तक कैमरा क्वालिटी का सवाल है वो भी बिलो एवरेज है। वैसे ये जो smartphone है ये पोर्ट्रेट शॉट्स शूट कर सकता है, लेकिन जो बोके इफेक्ट है और जो एज डिटेक्शन है वो भी इतना कुछ खास नहीं है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप ये smartphone का उपयोग कर रहे हैं तो इसमें जो सिम स्लॉट वन है उसमें Jio सिम का ही आपको उपयोग करना है। जो दूसरा स्लॉट है सिम स्लॉट टू, उसमें आप किसी भी अन्य सिम का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास Jio सिम नहीं है तो आप इस smartphone का उपयोग नहीं कर पाएंगे। अगर आपको smartphone का फुल यूज़ करना है तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो Jio सिम है उसमें आपको 249 या उससे ज़्यादा का रिचार्ज करना पड़ेगा। नए यूज़र या फिर जो एग्जिस्टिंग यूज़र्स हैं वो इस ऑफ़र का लाभ ले सकते हैं। वैसे जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसके बारे में अधिक जानकारी आपको Jio का जो वेबसाइट है उस पर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये smartphone आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।